आइए हम पढ़ते हैं, चलते हैं मॉडल पेपर जो हम हल कर रहे थे उसका पार्ट थ्री में दो पार्ट हो चुका है। दूसरे पार्ट में दो क्वेश्चन और बचा हुआ था, जिसमें एक क्वेश्चन था सजातीय श्रेणी किसे कहते हैं और दूसरा था ऑक्सीकरण अभिक्रिया। तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया और सजातीय श्रेणी दोनों हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं, पिछले वीडियो में जाकर देख लीजिएगा। सजातीय श्रेणी तो आता है दो नंबर में और ऑक्सीकरण अभिक्रिया अपचयन अभिक्रिया सब हम लोग पढ़ चुके हैं। तो हम चलते हैं नेक्स्ट जो आएगा टॉपिक उसको चलते हैं हम लोग हैं। तो आग, आगे जो टॉपिक है वो BOIOLOGY से है और BIOLOGY में पहले प्रश्न पूछा गया ऑप्शन वाला। तो हम चलते हैं ऑप्शन वाले में हल करते हैं। तो हम सीधे ऑप्शन नहीं लिखे हैं हर जगह, जहाँ पर आवश्यकता थी वहाँ पर ऑप्शन लिख दिया हमने और बाकी हम ऐसे हल करेंगे। ठीक है, तो हम देखें यहाँ पर तो पूछा गया कि मनुष्य के हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है। तो मनुष्य के हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है, तो मेरे साथ रखिएगा चार। ठीक है, मनुष्य के हृदय में चार कोष्ठ होते हैं। और हम चलते हैं मनुष्य के हृदय पर ही चर्चा कर लेते हैं। तो मनुष्य के हृदय में कुल चार कोष्ठ होते हैं। देखिए हम लोग चार कौन कौन से होते हैं, इधर हम बना रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए ये हम बना रहे हैं चार कोष्ठक, ये यहाँ से हम बना रहे हैं चार कोष्ठक ये। ठीक है, चारों का नाम इधर हम रख देते हैं अंगों को, इधर रख देते हैं हम लोग अंग को, और इधर यहाँ पर हम रख देते हैं फेफड़े को। इससे आपको फायदा क्या होगा, जब पूछेगा आपसे दोहरा रुधिर परिसंचरण, क्या पूछेगा, दोहरा रुधिर परिसंचरण, जब ये पूछेगा तब आपको इसकी आवश्यकता पड़ेगी, तब आपको इसकी आवश्यकता पड़ेगी और बिल्कुल पड़ेगी। ठीक है, तो मनुष्य के हृदय में कुल चार वेश्म पूछे कि कितने वेश्म होते हैं तभी चार, और कितना कोष्ठ होते हैं तो चार कोष्ठ होते हैं। चार ठो कोठरियाँ होती हैं, चार वेश्म होते हैं। अंग और फेफड़े लिखने का मतलब समझ आएगा अभी आप लोग क्या, क्या होता है। अब देखते हैं कौन कौन से होते हैं। तो जब आप लोग जाएंगे मऊ में, जब मऊ में जाएंगे तो मऊ में सबसे पहले आपको मिलेगा स्कूल। जब जाएंगे जादूपुरा से तो मिलेगा आप लोगों को स्कूल डी ए बी ए। तो यहाँ से क्या मिलेगा, डी ए बी ए, क्या मिलेगा, डी ए बी ए मिलेगा। और जैसे ये पहुँचेंगे आप डी ए बी ए के पास तो उसके जस्ट ही बगल में आपको मिलेगा, जस्ट ही बगल में दयानंद सरस्वती मिलेगा, दयानंद सरस्वती मिलेगा, दयानंद सरस्वती, या देखिए डी ए बी ए मिलेगा, दयानंद सरस्वती मिलेगा, और जस्ट उसी के बगल में है बाल निकेतन, बाल निकेतन। ठीक है, तो जैसे ही आप जाएंगे D A B A school के पास, उसी के जस्ट बगल में मिलेगा आपको द-, दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती और बाल निकेतन। यहाँ पर इन वर्डों से क्या मतलब है आप जान पाएंगे। ये दायां ए से अलिंद, बी से बायां, अ से अलिंद, डी से दायां, न से निलय, ब से बायां, न से निलय। अब डिसाइड करना है कौन नीचे रहेगा, निलय नीचे होता है कि ऊपर होता है, तो न से निलय और न से नीचे याद रखिएगा। जो नीचे के दो कोष्ठक होते हैं वो निलय वाले होते हैं, जो ऊपर के दो कोष्ठक होते हैं वो होते हैं अलिंद वाले। तो इधर जो होता है दायां अलिंद, दायां निलय, बायां अलिंद, बायां निलय, ठीक है। इस तरह से आपको याद रखने में आसानी होगी कि कैसे हम जान पाएंगे कि हृदय में कौन कौन से वेश्म होते हैं। तो दायां अलिंद बा, है ना, दायां अलिंद, बायां अलिंद, दायां निलय, बायां निलय, ठीक है। इस तरह से आप लोग जान जान चुके हैं कि कितने वेश्म होते हैं और कैसे होते हैं। अब देखिए मनुष्य के हृदय में रुधिर रुधिर परिसंचरण का मतलब ये होता है कि रुधिर का दौड़ना, रुधिर का सभी भागों तक पहुंचने की क्रिया को हम बोलते हैं रुधिर परिसंचरण। और इसके द्वारा होता क्या है, तो जो भी हमारे शरीर में कोशिकाएं होती हैं सभी कोशिकाओं तक ऑक्सीजन और पोषक पदार्थों का परिवहन होता है इसके द्वारा, रुधिर के द्वारा, खून के द्वारा ही हमारे सभी कोशिकाओं तक ऑक्सीजन के साथ साथ जो आवश्यक भोज्य पदार्थ या पोषक पदार्थ होते हैं उनका परिवहन होता है। और साथ ही उन कोशिकाओं से जो विषैले पदार्थ, जो विषैली गैस है जैसे सी ओ टू हो गया, ये सब जो बनी होती हैं उनको फिर रुधिर के माध्यम से ही बाहर निकालने का प्रयास होता है, उत्सर्जित उत्सर्जित करने का प्रयास किया जाता है। तो दोनों क्रियाएं होती हैं इसमें से। उत्सर्जी पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने का कार्य भी करता है ये रुधिर, और जितने भी पोषक पदार्थ होते हैं और ऑक्सीजन होता है उन सबको कोशिकाओं तक पहुँचाने का कार्य भी करता है। अब देखते हैं कैसे होता है। तो जो हमारा अंग होता है, अंग, इस अंग से पहले जो होगा इधर से ये अंग है, अंग से रुधिर जो होगा, अब अंग से रुधिर होता है ये, इसमें ऑक्सीजन नहीं होता है, माने कि अनऑक्सीकृत। यहाँ पर कट पीस मतलब ऑक्सीजन नहीं होता है, ठीक है, अनऑक्सीकृत होता है। देखिए दिखाई दे रहा है कि नहीं, ठीक है, नहीं दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा अलग थोड़ा सा लिखते हैं, थोड़ा सा देख देखिए चेंज कर लेते हैं हम लोग हैं। यहाँ से ये अंग है, अंग है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा यहाँ से कि जो अंग होता है, अंगों के, अंगों पे जब अंग के पास ब्लड रहेगा, यहाँ से अशुद्ध खून है, अशुद्ध खून मतलब कि अनऑक्सीकृत ब्लड, अनऑक्सीकृत ब्लड रुधिर। अब यहाँ से अनऑक्सीकृत है ये, इसमें ऑक्सीजन की मात्रा नहीं है, यानी कि हम लिख सकते हैं इसको कि इसमें ओ टू नहीं है, ओ टू नहीं है, यानी कि अनऑक्सीकृत है। अब यहाँ से क्या होगा, ये सबसे पहले जो रुधिर बेकार खून इसको हम बोलते हैं, यानी कि अनऑक्सीकृत को हम बेकार बोलते हैं, बेकार होता नहीं है। यहाँ से ये आएगा और किसमें प्रवेश करेगा, दाएं अलिंद में, ठीक, किसमें प्रवेश करेगा, दाएं अलिंद में, दायां से फिर किसमें, दायां निलय में, दायां अलिंद से दायां निलय में, फिर यहाँ से होता हुआ कहाँ पहुँचेगा, फेफड़े के पास। कहाँ पहुँचेगा, फेफड़े के पास। यहाँ से निकल देखिए अभी भी क्या है इसके पास ऑक्सीजन नहीं है, अनऑक्सीकृत है, अभी भी ऑक्सीजन यानी कि अशुद्ध है, अभी भी क्या है, अशुद्ध रक्त है। और ये जाएगा किसके पास, फेफड़े के पास। और जैसे ही पहुँचेगा फेफड़े के पास तो सभी लोग जानते हैं कि जो फेफड़ा होता है, जब सांस लेते हैं तो वहाँ पर क्या लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं। और जैसे ही फेफड़े के पास पहुँच जाएगा ब्लड, तो ब्लड में क्या मिल जाएगा, ऑक्सीजन मिल जाएगा, ऑक्सीजन मिल जाएगा। और जब ऑक्सीजन मिल जाएगा यहाँ से तो कैसा हो गया, ऑक्सीकृत हो गया, ऑक्सीकृत हो गया यानी कि शुद्ध हो गया। अब यहाँ से ये प्रवेश करेगा फेफड़े से बायां अलिंद में, पहले प्रवेश करेगा किसमें, बायां अलिंद में, बायां अलिंद से किसमें, दायां अलिंद में, दायां अलिंद से किसमें, सॉरी हाँ बायां निलय में, बायां अलिंद से बायां निलय में कैसा रुध, कैसा रुधिर? शुद्ध रुधिर। और यहाँ से फिर निकलेगा और निकल कर फिर कहाँ जाएगा? अंग के पास, और सभी अंगों को ऑक्सीजन प्रदान करेगा। और जब सभी अंगों तक, जब अंग के पास पहुंचेगा खून, तो जो ऑक्सीजन लेकर जा रहा है उस ऑक्सीजन का, उस ऑक्सीजन को ये जो अंग होंगे उपयोग कर लेंगे, और जब ऑक्सीजन का उपयोग कर लेंगे तो फिर ऑक्सीजन खत्म हो जाएगा और फिर हो जाएगा वो अनाक्सीकृत रुधिर। फिर वैसे ही काम होगा, फिर यहाँ से अनाक्सीकृत रुधिर आएगा, यहाँ से दायां अलिंद, फिर दायां निलय, फिर जाते जाते फेफड़े में जाएगा, ऑक्सीजन उसको मिल गया, हो क्या गया, ऑक्सीकृत यानी शुद्ध रुधिर हो गया। यहाँ से फिर ये जो शुद्ध रक्त है आएगा बायां अलिंद, फिर बायां निलय होते हुए फिर अंगों के पास जाएगा। ये प्रक्रिया पूरे जीवन भर चलती रहती है। तो आप देख पा रहे हैं कि मनुष्य में रुधिर, अब जब पूछेगा कि दोहरा रुधिर परिसंचरण किसे कहते हैं, तो आप बताएंगे कि मनुष्य में रुधिर परिसंचरण के दौरान, मनुष्यों में रुधिर परिसंचरण के दौरान रुधिर दो बार हृदय में प्रवेश करता है। मनुष्यों में रुधिर परिसंचरण के दौरान, रुधिर परिसंचरण के दौरान रुधिर दो बार हृदय में प्रवेश करता है। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं दोहरा रुधिर परिसंचरण। जैसे एक बार अंग से गया अनाक्सीकृत रुधिर और पहुंचा दायां अलिंद, फिर दायां निलय, फिर यहाँ से आकर निकलेगा, फिर कहाँ गया? फेफड़े के पास। फेफड़े के पास शुद्ध हो गया, ऑक्सीजन मिल गया उसको, हो गया ऑक्सीकृत रुधिर, और यहाँ से फिर आ रहा है, फिर पहुंचा फेफड़े में, बायां अलिंद, फिर बायां निलय होते हुए फिर अंगों के पास। इस तरह से इस तरह प्रक्रिया चलती रहेगी, सर दो बार होता रहेगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका मनुष्य के हृदय में कोष्ठों की संख्या। और दोबारा परिसंचरण पूछेगा तो हम डिफाइन कर सकते हैं इसको फिगर के साथ, फिगर अनिवार्य रहेगा आप लोगों का। ठीक है, सही से आप लिखेंगे कि ऑक्सीकृत है और ये सॉरी अनाक्सीकृत और यहाँ पर ऑक्सीकृत। ठीक है, फिर पूछा है द्वार कोशिकाएं पाई जाती हैं, तो द्वार कोशिकाएं जो होती हैं यह कहाँ पाई जाती हैं कि जो पत्तियाँ होती हैं, जैसे देखें यहाँ पे, तो जो पत्तियाँ होती हैं इन पत्तियों में जो रंध्र होते हैं, छिद्र होते हैं, स्टोमेटा होते हैं। ये पत्ती है कोई, देख लें हम लोग, जैसे मान लें कि ये कोई पत्ती है, ठीक, ये क्या है, कोई पत्ती है। तो इस पत्ती, जो पत्तियाँ होती हैं, पत्तियों में छोटे छोटे छिद्र होते हैं, रंध्र होते हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, स्टोमेटा बोलते हैं चाहे रंध्र बोलते हैं। तो आपका उत्तर के तो जो रंध्र होते हैं, रंध्रों में ही पाया जाता है ये द्वार कोशिकाएँ। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा रंध्र, रंध्र में। ठीक है, रंध्र में द्वार कोशिकाएं पाए कहाँ पाते हैं, रंध्र में। अब हमने यहाँ पर रंध्र का फिगर बनाया है। जो रंध्र होता है, ये रंध्र में जो रंध्र होता है, ये छिद्र है, ये रंध्र है, रंध्र के किनारे पर, रंध्र के किनारे पर दो कोशिकाएं होती हैं। इन दोनों कोशिकाओं को हम बोलते हैं गार्ड कोशिका या रक्षक कोशिका या द्वार कोशिका, कोई ना दे सकते हैं।
रंध्र के किनारे दो कोशिकाएँ होती हैं, इसको गार्ड कोशिका। आप सोचेगा रंध्र किसे कहते हैं, रंध्र का नामांकित चित्र बना लीजिएगा आप लोग, स्टोमेटा का नामांकित चित्र मान लीजिएगा आप लोग। पूछेगा किसे कहते हैं, क्या होता है, तो जो रंध्र होता है पत्तियों में पाया जाता है, ठीक है, इससे पौधे सांस लेते हैं, शोषण करते हैं। इसमें देखें तो रंध्र के किनारे पर, रंध्र के पास दो कोशिकाएँ होती हैं बिल्कुल पास में ही। इन दोनों कोशिकाओं को गार्ड कोशिका या रक्षक कोशिका या फिर द्वार कोशिका कहते हैं। ये दोरिये पर हैं इसलिए इसको बोल रहे हैं द्वार कोशिका। और द्वार कोशिका के अंदर क्लोरोप्लास्ट होते हैं, क्लोरोप्लास्ट होते हैं। द्वार कोशिका की जो बाहरी भित्ति होती है, जो बाहरी झिल्ली होती है, पतली होती है, और जो अंदर की भित्ति होती है क्या होती है, मोटी होती है। अब इस द्वार कोशिका के चारों ओर कोशिकाएं पाई जाती हैं। इन कोशिकाओं को हम क्या कहते हैं, सहायक कोशिका कहते हैं। द्वार कोशिका के चारों ओर कोशिकाएं पाई जाती हैं, इन कोशिकाओं को हम क्या कहते हैं, सहायक कोशिकाएं कहते हैं। तो अगर आपसे पूछता है रंध्र किसे कहते हैं, चार रंध्र पर टिप्पणी लिखिए, चार रंध्र का नामांकित चित्र बनाइए, तो आप सीधे सीधे बताएंगे आप लोग कि रंध्र जो होता है पत्तियों में पाया जाता है, जिससे पौधे शोषण करते हैं, छिद्र के तरह से होता है। और रंध्र के किनारे पर यानी रंध्र के पास ही दो कोशिकाएं होती हैं जिन्हें, दो कोशिकाएं होती हैं जिन्हें गार्ड कोशिका या रक्षक कोशिका या द्वार कोशिका कहते हैं। और इनमें क्लोरोप्लास्ट होता है, इसी से पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं, इसी में क्लोरोप्लास्ट में या क्लोरोफिल में, ठीक है। द्वार कोशिका की बाहरी भित्ति पतली होती है, अंदर की भित्ति मोटी होती है। देख रहे हैं आप लोग, मोटी है, मोटी होती है। इस द्वार कोशिका के बाहर को जो कोशिकाएं होती हैं इनको हम कहते हैं सहायक कोशिकाएं। इस तरह से आप लिख पाएंगे। चलिए हम देखते हैं आगे। पूछा गया पौधों में कायिक जनन के लिए कौन सा भाग अधिक अनुकूल होता है, माने अधिक अनुकूल कौन सा होता है। पहले जाने कायिक जनन होता क्या है। कायिक जनन का मतलब ये होता है कि जब पौधों में जड़, तना और पत्ती के द्वारा, जो जड़, तना और पत्तियां होती हैं इन्हीं को हम बोलते हैं कायिक अंग। जो पुष्प होता है पुष्प को हम बोलते हैं लैंगिक अंग, क्योंकि पुष्प में नर युग्मक मादा युग्मक होते हैं, नर भाग होता है मादा भाग होता है। तो अगर पुष्प यानी कि नर और मादा भाग से या नर और मादा भाग के मिलने से अगर नए संतान की उत्पत्ति होती है तो उस क्रिया को हम बोलते हैं लैंगिक जनन। और नर और मादा के अलावा पुष्प के किसी अन्य भाग से, जैसे जड़ हो गया, तना हो गया, पत्ती हो गया, नर और मादा भाग के अलावा पुष्प के किसी अन्य भाग से अगर नए संतान की उत्पत्ति होती है, यानी पौधे के नए, पौधे के अन्य भाग से, पुष्प के अलावा पौधे के अन्य भाग से अगर नए संतान की उत्पत्ति होती है तो उसको हम क्या कहते हैं, कायिक जनन या कायिक प्रवर्धन कहते हैं। जैसे जड़, तना और पत्ती। आप ये भी कह सकते हैं कि पौधों में कायिक अंगों द्वारा नए संतान की उत्पत्ति को अलैंगिक जनन कहते हैं या कायिक जनन कहते हैं, ठीक है। जैसे जड़ द्वारा, तना द्वारा और पत्ती द्वारा। तो जो कायिक जनन होता है जड़ द्वारा भी होता है शीशों में, तना द्वारा होता है मूली, सॉरी तना द्वारा होता है लहसुन, प्याज, अदरक, आलू, तना द्वारा। पत्ती द्वारा कहाँ होता है? तो ब्रायोफिलम में होता है। तो आप देख पा रहे हैं कि जो पौधों में कायिक जनन होता है तीन प्रकार से हो रहा है, जड़ द्वारा, तना द्वारा, पत्ती द्वारा। लेकिन पूछ रहा है सबसे अधिक अनुकूल कौन सा होगा, सबसे अधिक अनुकूल कौन सा होगा? तो तना होता है, क्योंकि तना से बहुत सारे पौधों की रोपाई हम लोग कर लेते हैं। जैसे गन्ना हो गया, गन्ने का तना बोते हैं, आलू का तना बोते हैं, अदरक, हल्दी, ठीक है, इस तरह से। पत्ती बहुत कम में पाई जाती है, जड़ों से बहुत कम है ना, तो ठीक है। तो पूछा पौधों में कायिक जनन के लिए कौन सा भाग अधिक अनुकूल होता है, तो डेफिनेटली आप बता देंगे आप लोग कि ये होता है तना, ठीक है। कायिक जनन किसके द्वारा होता है? तो जड़, तना और पत्ती तीनों के द्वारा होता है। अब कह रहा है कि जाइगोट में गुणसूत्रों की संख्या होती है कितनी, तो पहले हम जानेंगे जाइगोट होता क्या है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसको मिटा रहे हैं, है ना, इसको मिटा दे कहीं, बता दे फिर से आप लोगों को, इसको मिटा दे रहे हैं ना यहाँ से, ये, ये पॉइंट, और थोड़ा सा इसको मिटा दे रहे हैं, ठीक। तो सबसे पहले आप जानिए यहाँ पे छोटा सा भाग ले रहे हैं इस तरह से, इतने हम बता रहे हैं आप लोगों को। तो सबसे पहले हम लेते हैं नर, नर युग्मक, नर युग्मक, और फिर लेते हैं हम लोग मादा युग्मक। क्या लेते हैं? नर युग्मक लेते हैं, नर युग्मक, और फिर लेते हैं मादा युग्मक, मादा युग्मक। तो जो नर युग्मक होता है इसमें गुणसूत्र होते हैं अगुणित, माने एन होता है, एन लिखें चाहे दिखाएं चाहे एक्स से दिखाएं, अगुणित होता है माने कि आधा होता है, माने पूरे उस जिसका युग्मक होगा, जिसका नर युग्मक होगा, उसके पूरे शरीर में जितनी कोशिकाएं होती हैं उसको युग्मक में उसकी आधी कोशिकाएं। जैसे मनुष्यों में छियालीस होता है कोशिकाएं, तो मनुष्यों में नर युग्मक क्या होता है? शुक्राणु होता है। कितनी कोशिकाएं होंगी? छियालीस का आधा कितना होता है? तेईस होता है, शुक्राणु में तेईस होता है। और ये क्या है? एन के बराबर है, एन, एन बराबर तेईस। मादा में क्या बनता है? मनुष्य में अंडाणु बनता है, चाहे नर हो चाहे मादा, सब में छियालीस गुणसूत्र होते हैं, छियालीस गुणसूत्र होते हैं। लेकिन जब युग्मक बनेगा तो उसका आधा ही रह जाएगा युग्मक में, कितना रहेगा? तेईस ठो, चाहे नर युग्मक चाहे मादा युग्मक। इसको दिखाते हैं एन से, यानी अगुणित एन द्वारा। तो आप देख पा रहे हैं कि जब नर और मादा युग्मक मिलेंगे तो उसके मिलने की क्रिया को हम क्या कहते हैं? निषेचन कहते हैं। नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने की क्रिया को क्या बोलते हैं? निषेचन कहते हैं। और जब बनता है, जब होता है निषेचन, तब जाकर बनता है जाइगोट। क्या बनता है? जाइगोट बनता है। और जो जाइगोट होता है इसी को हम बोलते हैं युग्मनज, जाइगोट या फिर युग्मनज, युग्मनज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? युग्मनज बोलते हैं।
तो जाइगोट हो चाहे युग्मनज हो, ये कितना एन होता है? टू एन। क्यों? क्योंकि एट एन आ रहा है मादा नर से, एट एन आ रहा है मादा से, कुल कितना एन हो गया? टू एन। टू एन मतलब द्विगुणित हो गया। तो अब देखिए यहाँ पे दो के गुणा में कौन है? ये वाला है, ये सही होगा ऑप्शन आप लोगों का, है सब गलत, क्योंकि त्रिगुणित है चतुर्गुणित है, और होता कैसा है? द्विगुणित होता है, तो टू एन या टू एक्स कुछ भी दिया रहे, ये हो जाएगा। तो नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने की क्रिया को हम बोलते हैं निषेचन, और निषेचन के बाद क्या बनता है? जाइगोट बनता है, और यही जाइगोट थोड़ा सा और बड़ा होगा तो क्या बनेगा? भ्रूण बनेगा। ये भी कितना रहेगा? टू एन रहेगा, भ्रूण बनेगा, और भ्रूण थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा तो क्या बनेगा? संतान की उत्पत्ति करता है। तो ये पूरा हो गया आप लोगों का ऑप्शन वाला प्रश्न, ठीक है, उत्तर आपको मिल चुका होगा। आइए चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि जीवाश्म को परिभाषित कीजिए और एक उदाहरण के साथ महत्व को समझाइए, ठीक है। तो हम देखें जीवाश्म पहले जानेंगे जीवाश्म किसे कहते हैं, फिर जानेंगे हम लोग कि जीवाश्म विज्ञान क्या होता है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे जीवाश्म की परिभाषा पूछा है, परिभाषा तो इसका उत्तर ही हो जाएगा, ये वाला इसका उत्तर हो जाएगा। पूछा है एग्जाम्पल, एग्जाम्पल अभी हम लिख देंगे यहाँ पर, एग्जाम्पल हम यहाँ पर लेंगे, लिख दे रहे हैं क्या होता है, आर्कियोप्टेरिक्स लिखते हैं हम लोग, आर्कियोप्टेरिक्स, आर्कियोप्टेरिक्स एग्जाम्पल हो जाएगा जीवाश्म का। एक एग्जाम्पल लिखने के लिखा है, हो गया एग्जाम्पल। फिर महत्व पूछा है तो महत्व यानी कि इसका उत्तर जो होगा ये वाला पॉइंट बताएगा, इस प्रश्न का उत्तर दो नंबर का ये वाला पॉइंट बताएगा, ये वाला पॉइंट बताएगा और ये वाला पॉइंट बताएगा। बस ये तीन ही पॉइंट जो होंगे बता देंगे इसका उत्तर। लेकिन हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, यानी जो भी इससे प्रश्न बनने वाले हैं सब खत्म करेंगे। तो पहले हम पढ़ेंगे जीवाश्म किसे कहते हैं। तो जीवाश्म का मतलब ये होता है, हम लेक्चर बस देंगे, आप सुनते रहिएगा, कि जो भूपर्पटी यानी कि पृथ्वी के ऊपरी जो परत है, तो भूपर्पटी हम कहें चाहे भूपटल कहें, तो भूपटल की चट्टानों से प्राप्त होने वाले, फिर सुनिएगा, भूपटल की चट्टानों से प्राप्त होने वाले प्राचीन कालीन जीवधारियों के अवशेषों को हम क्या कहते हैं? जीवाश्म कहते हैं। क्या कहते हैं? जीवाश्म कहते हैं। फिर सुनिएगा, भूपटल की चट्टानों से प्राप्त होने वाले प्राचीन कालीन जीवधारियों के अवशेष को जीवाश्म कहते हैं। फिर से, भूपटल की चट्टानों से प्राप्त होने वाले प्राचीन कालीन जीवधारियों के अवशेष को क्या कहते हैं? जीवाश्म कहते हैं। ठीक है, जीवाश्म कहते हैं। अब पूछा जीवाश्म विज्ञान क्या होता है, हम जान लें। तो जीवाश्मों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? जीवाश्म विज्ञान कहते हैं। जीवाश्मों का अध्ययन जीवाश्म विज्ञान कहलाता है। जीवाश्मों के अध्ययन को जीवाश्म विज्ञान कहते हैं। और जीवाश्मिकीकरण किसे कहते हैं? जीवाश्मीकरण चाहे जीवाश्मिकीकरण पूछे अगर आपसे, तो जीवाश्म विज्ञान क्या होता है? जीवाश्मों का अध्ययन यानी वह विज्ञान चाहे विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवाश्मों का अध्ययन करते हैं। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवाश्मों का अध्ययन करते हैं जीवाश्म विज्ञान कहलाती है।
जीवाश्मीकरण किसे कहते हैं? करण माने क्रिया होता है और जीवाश्म के निर्माण की क्रिया, यानी जीवाश्मों के निर्माण की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? जीवाश्मीकरण या जीवाश्मिकीकरण कहते हैं। जीवाश्मों का निर्माण की क्रिया हमको हम क्या कहते हैं? जीवाश्मिकीकरण या जीवाश्मीकरण कहते हैं। अगर आपसे पूछे जीवाश्मों की आयु का निर्धारण कैसे करते हैं, कैसे हम पता लगाते हैं कि वो जीवाश्म कितने वर्ष पुराना है, तो उसके लिए हम लोग उपयोग करते हैं रेडियोधर्मी, चाहे रेडियो एक्टिव इंग्लिश से बोलते हैं, रेडियोधर्मी कार्बन डेटिंग द्वारा। रेडियोधर्मी कार्बन डेटिंग द्वारा यानी सी चौदह द्वारा हम लोग क्या करते हैं, पता लगाते हैं कि वो जीवाश्म कितने वर्ष पुराना है या पृथ्वी पर कब ये मौजूद था। ठीक है, जीवाश्म किसे कहते हैं तो अब जान गए। जीवाश्म विज्ञान क्या होता है, तो जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंदर जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है उसे जीवाश्म विज्ञान कहते हैं। जीवाश्मीकरण किसे कहते हैं? कण क्या कहते हैं? क्रिया यानी प्रक्रिया। किसकी प्रक्रिया? जीवाश्म के निर्माण की। तो जीवाश्म के निर्माण की प्रक्रिया को जीवाश्मीकरण कहते हैं। जीवाश्म की आयु का निर्धारण कैसे करते हैं? तो रेडियोधर्मी कार्बन डेटिंग द्वारा हम क्या करते हैं? जीवाश्म की आयु का निर्धारण करते हैं। अब चलते हैं प्रकार पढ़ लेते हैं, सॉरी प्रकार बाद में पढ़ते हैं, पढ़ लेते हैं महत्व क्या है जीवाश्मों का, महत्व क्या है, उपयोगिता क्या है। तो पहला उपयोग होता है विकासीय संबंध स्थापित करने में, यानी कि इस जो जीवाश्म होता है, जो जीवों का अंश मिलता है उस अंश का जो वर्तमान में जीव जीवित है उनसे तुलना कराते हैं। जब तुलना कराते हैं तो अंग कुछ न कुछ मिल जाते हैं नए वाले जो इसमें जीव मौजूद हैं उनसे। तो अगर उनके कुछ लक्षण या कुछ हड्डियाँ या कुछ गुण मिलते दिखाई देते हैं तो हम ये सिद्ध कर पाते हैं, ये हम समझ पाते हैं कि जो नया जीव है ये आज का वर्तमान का, वो इसी जीव से जो इसका जीवाश्म मिला है इसी जीव से उसका विकास हुआ होगा। जैसे हम लोग मनुष्य हैं तो हम लोग कहते हैं कि हमारा विकास बंदरों से हुआ है। इसका मतलब क्या होता है कि बंदरों से कुछ ना कुछ गुण हमारा मिलता जुलता होगा, तभी तो हम कह पाते हैं। तो ठीक वैसे ही जो जीवाश्म की जब खुदाई होती है तो जो हड्डियाँ चाहे जो अवशेष मिलते हैं उसका कंपेयर कराते हैं, तुलना कराते हैं आ इस समय के जीवों से। तो अगर उस समय के जीवों से तुलना कराने पर कुछ मैच करता है, मिलता है, तो हम ये कह पाते हैं, ये हम समझ पाते हैं कि इस जीव का विकास इसी जीव से हुआ है, यानी जिसका अवशेष हमको प्राप्त हुआ है उस जीव से नए जीव का विकास हुआ है। ठीक है, तो विकासीय संबंध स्थापित करने में, जैसे एग्जाम्पल में आर्कियोप्टेरिक्स, जो आर्कियोप्टेरिक्स था जीवाश्म है, खत्म हो चुका है, पहले से बहुत समय पहले पृथ्वी पर नष्ट हो चुके थे। यह ऐसा जीव था जिसकी चोंच हुआ करती थी पक्षियों की तरह से, इसके पर हुआ करते चलने के लिए, पूंछ हुआ करती थी और अंदर दांत भी हुआ करते थे। तो पूंछ किसके पास होती है? छिपकली के पास, सर्प के पास। तो सिद्ध क्या हो रहा है कि छिपकली का विकास, सर्प का विकास उससे हुआ है। चोंच किसके पास होती है? पंख भी हुआ करते थे। चोंच और पंख किसके पास होता है? पक्षी के पास। तो सिद्ध क्या हो रहा है कि पक्षियों का विकास इनसे हुआ होगा, है ना, क्योंकि इसमें पक्षियों का भी गुण है, पंख होता था, है ना, पंख होता था इनके पास, चोंच हुआ करती थी। तो जीवाश्म को प्राप्त करने से, जीवाश्म हम पाते हैं तो जीवाश्म को फ़ायदा क्या होता है, हम जान पाते हैं कि विकासीय संबंध, किस जीव का विकास का संबंध किस जीव से है, यानी कि विकासीय संबंध स्थापित करने में हम इसका उपयोग करते हैं। दूसरा, ईंधन के रूप में इसका उपयोग होता है, यानी जो आज के डेट में हम देख रहे हैं पेट्रोलियम, जीवाश्म ईंधन ही है, है ना। पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, ये सभी क्या है, जीवाश्म ईंधन के रूप में उपयोग, ये जीवाश्म ईंधन ही है, इनका उपयोग करते हैं। प्राचीन काल में जो भी जीवधारी पृथ्वी के अंदर दब गए थे, जब दब गए थे तो सड़ने गलने के बाद कई करोड़ों वर्ष सड़ते गलते रहे, सड़ते गलते सड़ते गलते जो उनके नरम भाग थे, कोमल भाग थे, वो सड़ गल करके पेट्रोलियम का रूप धारण कर लिए, जो हड्डियाँ थी कोयला बनी, चूना पत्थर बने, ठीक है। इस तरह से जीवाश्म बना। तो अब जो पढ़ते हैं जीवाश्म का प्रकार, कितने प्रकार का। पहला होता है सांचा जीवाश्म। सांचा मतलब आता है सांचा, जैसे कि मान लीजिए कोई जीव दब गया मिट्टी के अंदर, तो चारों तरफ से उसको मिट्टी पूरा घेर ली, मिट्टी घेर ली। अब जब सड़ गल खत्म हो जाएगा तो जैसे जैसे मिट्टी उस पर सटी हुई थी, घेरी हुई थी, वैसे ही सांचा बन गया उसका, ठीक है, वैसे ही उसका आकार बन गया मिट्टी का जहाँ पर दबा हुआ था, तो उसको हम बोलते हैं सांचा जीवाश्म, ठीक है, सांचा जीवाश्म, ठीक। दूसरा है ठप्पा जीवाश्म। जैसे मान लीजिए कि जो जीव है जिस बलक गिरा, पृथ्वी के अंदर जिस बलक दबा था, उस बलक का सांचा ठप्पा बन गया। क्या बन गया? मोहर बन गई। जैसे कि ये है, हम पंजा पर इस पर गिरे तो पंजे की इस पर क्या हो गई, मोहर बन गई, है ना। तो जैसे हम इस तरह गिरे इस साइड, कोई जीव इस तरह गिरा होगा पृथ्वी पर, दबा होगा इस तरह से, तो इस तरह का पूरा ये वाला जो भाग होगा इस पर पृथ्वी पर उसका चित्र बन गया, फिगर बन गया होगा, इसको हम बोलते हैं ठप्पा जीवाश्म। अपरिवर्तित यानी कि जो जीवाश्म यानी जो जीव बर्फ में जब गए, दब गए थे, बर्फीले स्थानों पर दब गए थे, वो आज भी वैसा ही का वैसा ही रह गए, बहुत दिन तक वैसा ही का वैसा ही रह गए, न सड़े न गले, वैसा ही रह गए, जैसे थे वैसा ही, तो उसको हम बोलते हैं अपरिवर्तित जीवाश्म। और यहाँ पर क्या है, प्रस्तरीकृत जीवाश्म। तो जो पृथ्वी में अधिक गहराई तक दबा गए थे, नीचे चले गए थे, दब गए थे, वो ताप दाब के कारण, अधिक ताप दाब के कारण चूना पत्थर, कैल्शियम कार्बोनेट, संगमरमर, इस तरह से उनमें परिवर्तित हो गए, चूना पत्थर में परिवर्तित हो गए, उनको हम बोलते हैं प्रस्तरीकृत जीवाश्म, ठीक है। तो ये जीवाश्म से बनने वाला जो प्रश्न है पूरा पूरा खत्म हो चुका है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका समय जो प्रश्न बनता है यहीं से बनता है, इधर इधर वाले टॉपिक से, ठीक है। जीवाश्म विज्ञान से जीवाश्मीकरण किसे कहते हैं, तो जीवाश्म के निर्माण क्रिया को हम कहते हैं। जीवाश्मों की आयु कैसे हम पता लगाते हैं, तो रेडियोधर्मी कार्बन डेटिंग द्वारा हम पता लगाते हैं। महत्व क्या है, सब कुछ हम समझ लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि वायवीय और अवायवीय श्वसन में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये प्रश्न पूछा गया आपसे दो नंबर में, पूछा गया प्रश्न दो नंबर में कि वायवीय श्वसन में और अवायवीय श्वसन में क्या अंतर होता है। तो जो वायवीय अवायवीय श्वसन होता है उसी को हम कहते हैं ऑक्सी और अनऑक्सी श्वसन, ठीक है, ऑक्सी और अनऑक्सी श्वसन। अगर आपसे पूछे कि ऑक्सी श्वसन और अनऑक्सी श्वसन में क्या अंतर होता है तब भी लिखेंगे, है ना, किसे कहते हैं। अगर पूछे, अगर पूछता कि वायवीय श्वसन किसे कहते हैं तो हाई पूरा पॉइंट लिख दीजिएगा। पूछे ऑक्सी श्वसन किसे कहते हैं तो हाई पूरा पॉइंट लिख दीजिएगा। अगर पूछता है कि अवायु श्वसन किसे कहते हैं तो हाई पूरा पॉइंट, अनऑक्सी श्वसन तब भी हाई पूरा पॉइंट, और अंतर तो अंतर की तरह से लिख दीजिएगा, ठीक है।
तो आइए हम लोग पढ़ते हैं कि वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन में अंतर क्या होता है। तो पहला अंतर आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि वायु की उपस्थिति में होगा और ये अवायु माने कि वायु की उपस्थिति में नहीं होगा, यानी वायु मतलब यहाँ पर ऑक्सीजन से है, ठीक है। तो पहला अंतर क्या हो जाएगा कि यह प्रक्रिया यानी कि वायवीय है तो यह वायु की उपस्थिति में होता है, पहला पॉइंट, यह वायु की उपस्थिति में होता है और यह वायु की अनुपस्थिति में होता है। पहला अंतर हो गया फर्स्ट। ये जो श्वसन होता है वायु की उपस्थिति में होता है और ये वायु की अनुपस्थिति में होता है। दूसरा पॉइंट, इसमें क्या होता है, CO2 और ऊर्जा दोनों का निर्माण होता है। इसमें CO2 का निर्माण होता है और ऊर्जा मुक्त होती है। इसमें क्या होता है, लिखेंगे कि इसमें एथेनॉल और CO2 बनता है तथा ऊर्जा मुक्त होती है। इसमें क्या लिखेंगे कि CO2 बनता है और ऊर्जा मुक्त होती है, और इसमें एथेनॉल CO2, ethanol और CO2 का निर्माण होता है तथा ऊर्जा मुक्त होती है। तीसरा पॉइंट, इसमें ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है। इसमें ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, माने पूरा पूरा ग्लूकोज टूटता है। इसमें ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है, माने ग्लूकोज आंशिक रूप से टूटता है, ठीक है। श्वसन किसे कहते हैं, देख लें हम लोग। श्वसन का मतलब ये होता है कि जो हमारी कोशिकाएं होती हैं, कोशिकाओं में जो ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण होने से ऊर्जा और जल का निर्माण होता है। इस पूरी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, श्वसन कहते हैं, ठीक है। कोशिकाओं के अंदर ग्लूकोज या भोज्य पदार्थों का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, जिसके द्वारा या जिसके फलस्वरूप ऊर्जा मुक्त होती है और जल का निर्माण होता है। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, श्वसन कहते हैं। श्वसन दो प्रकार का होता है, वायवीय और अवायवीय। हम दोनों में अंतर पढ़ रहे हैं, अंतर न पूछे परिभाषा पूछ दे तो इसका पूरा इस, इसको लिखना होगा तो हेडिंग लिखिएगा, ये पूरा पॉइंट छाप दीजिएगा एग्जाम्पल सहित। इसको पूछेगा तो हेडिंग लीजिएगा, पूरा पॉइंट छाप दीजिएगा। हम लोग अंतर पढ़ लें, बाकी देख लेते हैं हम लोग। तो यह वायु की उपस्थिति में होता है या वायु की अनुपस्थिति में होता है। इसमें CO2 का निर्माण होता है और ऊर्जा मुक्त होती है। इसमें एथेनॉल और CO2 का निर्माण होता है तथा ऊर्जा मुक्त होती है। इसमें ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, इसमें ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है। इसमें एक मोल ग्लूकोज से अड़तीस एटीपी या छह सौ तिहत्तर किलो कैलोरी ऊर्जा का निर्माण होता है। फिर से सुनिए, इसमें एक मोल ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से, इसमें एक मोल ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से अड़तीस एटीपी या छह सौ तिहत्तर किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। इसमें इसमें एक मोल ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से दो एटीपी या सत्ताईस किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। अंतर हो गया।
एग्जाम्पल देने कहाँ पाता है, तो जितने भी स्वपोषी होते हैं और जंतु होते हैं उन सब में क्या होता है, ऑक्सी श्वसन होता है। और जितने सूक्ष्म जीव होते हैं जैसे कवक, जीवाणु, ये सब हो गए, तो सूक्ष्म जीवों में क्या होता है, अवायवीय श्वसन होता है। लेकिन जब मनुष्य में, जब मनुष्य अधिक अधिक काम करेगा, हद जैसे कि सुबह दौड़ते हैं बच्चे या खूब मेहनत वाला काम कर रहा है अधिक तेज़ी से, तो उस समय उसके अंदर अनाक्सी श्वसन भी होता है। इसलिए मांसपेशियां उस काम के करने के कुछ देर बाद या सुबह में थक जाने के बाद दर्द करने लगती हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें एथेनॉल बनना शुरू हो जाता है, ठीक। तो ये पूरा प्रश्न हो गया इसका अंतर। अंतर आप तीन लिखते हैं तब भी आपको उत्तर मिल जाएगा दो नंबर। जब पूछ जितना बड़ा पूछे उतना ही लिखना होगा हम लोगों को, ठीक है।